कहाँ जा रही तू?
ताजमहल देखने।
खुश आमदीद आपका ek baar fir se review channel पे। मैं हूँ रहमत दिल्ली से और आज मैं जा रही हूँ दिल्ली से आगरा और आगरा से जाऊँगी फतेहपुर सीकरी। तो हम लोगों ने दिल्ली के ओखला विहार मेट्रो स्टेशन से टिकट ले लिया है बोटानिकल गार्डन तक का। बोटानिकल गार्डन मेट्रो स्टेशन पर उतरकर हम लोग बस लेंगे, जो कि बोटानिकल गार्डन बस स्टैंड पे ही आपको बस मिल जाएगी आगरा के लिए, और ये इलेक्ट्रिक बस है। तो जैसा कि मैंने कहा कि ये एक इलेक्ट्रिक बस है जो कि चार्ज होकर चलती है और इसमें बहुत अच्छे अच्छे सर्विसेज हैं, तो बड़े आराम से ये हमें आगरा पहुंचाई है। और अगर आप भी आगरा जाने की सोच रहे हो तो इस न्यूगो इलेक्ट्रिक बस को ज़रूर ट्राई करना जाने के लिए। तो फ़िलहाल हम लोग दिल्ली से पहुंच चुके हैं मथुरा, और मथुरा में हम लोग मज़े ले रहे हैं इस थाली का जो कि चौपाटी ढाबे का है और बहुत ही टेस्टी था। और लगभग 8 बजे हमारी बस खुल चुकी थी बोटानिकल गार्डन बस स्टेशन से आगरा के लिए, और लगभग 9:45 में हम लोग यहाँ पर पहुँच चुके थे। और ये है हमारी न्यूगो बस। इसका सफ़र अभी तक तो बहुत ही अच्छा रहा है और अच्छा ही था, तो ज़रूर इस बस को ट्राई करें। और इसके बाद हम लोग पहुँच जाएंगे आगरा। आगरा में पहुँचते के साथ हम लोग सीधे जाएंगे फतेहपुर सीकरी, और किस तरह से हम लोग पहुँचे हैं ये सब आप इस वीडियो में देख पाएंगे। तो अगर फैमिली के साथ ट्रैवल कर रहे हैं तो ज़रूर इस वीडियो को पूरा देखें। तो बस का ड्रॉप पॉइंट आगरा फोर्ट था और आगरा फोर्ट पर हम लोग उतरते ही ई रिक्शा कर लिए, और ई रिक्शा करने के बाद हम लोग जा रहे हैं अपने होटल, जिसे हम लोग ने ऑनलाइन बुक कर लिया था। तो आप देख पाएंगे कि कौन सा होटल हम लोगों ने बुक किया। यह है होटल प्रेसिडेंट, जो कि ताजमहल से बहुत ज़्यादा पास है। बिल्कुल 5 से 10 मिनट में आप अगर इस होटल में रहते हो तो आप ताजमहल पहुंच जाओगे। तो चलिए अंदर चलते हैं। और ओवरऑल ये होटल बहुत बड़ा और बहुत लैविश नहीं था, नॉर्मल सा था लेकिन अच्छा था।
तो लगभग 12:23 पे हम लोग होटल से निकल चुके थे और हम लोग जा रहे हैं फतेहपुर सीकरी के लिए। और हम लोग फ़िलहाल पहुंच चुके हैं आगरा गेट पर, जहां से हमारी एंट्री होगी सारे फोर्ट्स देखने के लिए। और हम लोगों ने बुक कर लिया था कैब, ताकि आराम से जाएं, आराम से पहुँचे। ये कैब हमारा वेट भी करेगी और हम लोग आराम से घूमकर फिर से इस पर बैठकर लौट आएंगे। तो हम लोग पहुँच चुके हैं यहाँ पर और यहाँ पर हम लोगों ने कर लिया था गाइड। ये पार्किंग एरिया जहाँ पे गाड़ी वगाड़ी लगती है और आप भी अपनी गाड़ी से आओ तो यहाँ पे गाड़ी पार्क कर सकते हो। तो गाइड हम लोगों से बात कर रहे हैं, 300 से 400 रुपीज़ आपसे चार्ज करेंगे। हम लोगों ने 300 रुपीज़ दिया था। और यहाँ पर भी काफ़ी लंबा चलना होता है क्योंकि जितने भी फोर्ट वगैरह वो पहाड़ियों पे बने हुए हैं। तो हम लोग कुछ देर पैदल चलेंगे और फिर आगे से हम लोगों को बस मिलेगी जो कि 30 रुपीज़ चार्ज करती है। फिर वो बस आपको फोर्ट पर छोड़ेगी। तो चलिए पहुँचते हैं वहाँ पर और देखते हैं। तो हम लोग पहुंच चुके हैं फतेहपुर सीकरी। ये एक पूरा टाउनशिप है जो कि अकबर ने अपने टाइम में अपने लिए बनवाया था। तो आइए अंदर देखते हैं और हमें क्या क्या देखने को मिलता है। मुझे तो बहुत दिलचस्प लग रहा था ये। फ़िलहाल जिस एरिया में हम लोग खड़े हुए ये एक दीवाने आम है, जहाँ पर आम लोगों की बातें अकबर सुना करते थे अपने मिनिस्टर्स के साथ। जो आप घास देख रहे हैं यहाँ नीचे आम लोग बैठा करते थे और उनकी फरियाद सुनते थे अकबर। और जो भी मुजरिम पकड़ाया करता था वो यहाँ पे खड़े हाथी के पैरों से उसे दबवा दिया जाता था, उसकी जान ले ली जाती थी। तो यहाँ पर ये सारे काम हुआ करते थे। तो ये दीवाने आम हैं जिसमें आम पब्लिक आया करते थे। इसके अंदर से हम लोग जाने वाले दीवाने ख़ास में, जहाँ पर ख़ास लोगों बैठकर अकबर से बात करते थे, डिसीज़न ली जाती थी उस टाइम। तो ये ख़ास लोगों की जगह थी। और मैं उस टाइम का पार्लियामेंट दिखाने वाली हूँ जहाँ पर किंग और उनके मिनिस्टर बैठकर डिस्कशन करते थे। तो ये एरिया कुछ इस तरह का है और बहुत ही सुकून भरा और ठंडी ठंडी हवा इस टाइम चल रही थी और बहुत अच्छा लग रहा था। तो चलिए हम लोग अकबर का पार्लियामेंट देखने के लिए चलते हैं अंदर में। तो ये आप देख लें, ये अकबर का पार्लियामेंट है जो कि आपको बाहर से देखने में लग रहा है कि ये डबल स्टोरीड है, पर ये अंदर से देखिएगा तो ये सिंगल स्टोरीड बिल्डिंग है। और मतलब इसके अंदर की ख़ास बात आप देखिएगा कि अकबर जो है वो ऊपर की साइड में बैठते थे अपने मिनिस्टर के साथ, नीचे में कुछ भी नहीं रहता था और नीचे में लोगों को भी हटा दिया जाता था ताकि कोई भी सीक्रेट बातें जो टॉक हो रही है, बात हो रही है उन लोगों के बीच में, कोई सुने ना। और जो भी यहाँ पर उनके आली महाली लगे रहते थे उनके कान को बंद कर दिया जाता था। और अकबर इसी के ऊपर बीच में बैठा करते थे और उनके मिनिस्टर्स जो उनके नौ होते थे उनके पास बैठकर सारे डिस्कशन करते थे और कोई भी लोग नीचे नहीं खड़े रहते थे। अगर नीचे जो खड़े रहते थे उनका कान बिल्कुल बंद कर दिया जाता था, जैसा कि हम लोगों को गाइड ने बताया यहाँ पर। और यहाँ पर का जो भी आप देख सकते हैं आर्किटेक्चर, यहाँ के आर्ट्स वगैरह बहुत ही मतलब उस टाइम मतलब उन लोगों ने कितनी मेहनत से और कितने दिमाग लगाकर इन सारी चीज़ों को बनाया होगा। और इसकी जो संरचना कहूँ, इसकी जो कंस्ट्रक्शन कहूँ, इस पर लिखा हुआ था कि अद्वितीय है पूरे वर्ल्ड में, मतलब इस तरह की संरचना दोबारा नहीं देखी गई है।
हवा का आनंद दिया करते थे और दूर का नज़ारा देखा करते थे। ये मदरसा मुस्लिम बच्चों की पढ़ाई करने का स्थान।
ये मदरसा था,
एक गेम होता है गेम ऑफ 25। ये क्रॉस देखिए, 1 2 3 4।
अच्छा,
बीच में सीट पर राजा रानी बैठा करते थे। यहाँ पर गोटी की जगह पर लड़कियों खड़ा करते थे जिनकी ड्रेस कलरफुल हुआ करती थी। जो डाइस होता है ना, अपन लूडो खेलते हैं, तो डाइस को जब आप थ्रो करते थे जो नंबर आता था, लड़की डांस करते हुए अपने जगह को चेंज करता था। ये उनका मनोरंजन करने का साधन। और ये भैया यहाँ पर फोटोग्राफर है, अगर आपका मर्जी हो फोटो बना के देंगे, पैसे बाद में लेंगे। यहाँ बेटा तो पी लिया आपने? एक बच्चे का सेपरेट खिंचवा देना,
कौन सा?
सामने देख रहे हैं।
अच्छा, रुकैया बेगम का।
हाँ, और तानसेन का नाम सुना था आपने?
हाँ हाँ
तानसेन जोधा अकबर के टाइम में क्लासिकल म्यूजिशियन हुआ करते थे।
हाँ।
इस वाले प्लेटफॉर्म पर बैठ कर अपने म्यूजिक बजाते थे।
अच्छा।
और जो बालकनी दिख रही है, ऊपर का कमरा भी अकबर का बेडरूम है वो।
हाँ। अच्छा।
तो ये बीच में जो वो दिख रही है ना बालकनी, तो अकबर अपनी फैमिली के संग बैठकर, अपने गेस्टों के संग बैठकर उसका आनंद लिया करते थे।
हाँ। हाँ।
यहाँ पर रोज डेली प्रोग्राम होते हैं, जैसे कव्वाली, डांस, गाना। पहले कोई ज्यादा मनोरंजन करने के साधन नहीं थे।
अच्छा।
एक पिक्चर है ना जोधा अकबर, उसमें गानों को कहने को जश्न बहार है, शायद आपको याद हो, आपने देखी पिक्चर?
हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म
तो ऐश्वर्या राय कबूतर को ऐसे फेंकती है ना, वो सीन शूट यहाँ पर हुआ था।
हम्म। अच्छा अच्छा।
और परदेश में भी कव्वाली हुआ, आप यूट्यूब पर डाल के देखेंगे ना सब आ जाएगा।
हाँ हाँ
और परदेश में गाना और हुआ था, दो दिल मिल रहे हैं फिर भी चुपके चुपके, इस कॉरिडोर में हुआ था।
हाँ।
जो कॉरिडोर दिख रहा है ना,
अच्छा।
हाँ हाँ।
हम्म हम्म।
आप जब फ्री हो ना तो अपने कार में इसको कर रखा है मैंने, दिल्ली डेली अप डाउन किया है। जो कर्नाटक का है ना, वहाँ पे भारतीय विद्या भवन स्कूल है, वहीं पे मैंने लैंग्वेज किया।
ये अकबर का बेड।
ये बेटा बेडरूम है, अकबर का बेड पर आता था, इसके ऊपर अकबर सोते थे, लकड़ी की सीढ़ी के द्वारा चलते थे। चलने के बाद में उसको उठा दी जाती थी। पहले क्या लाइट नहीं था, कैंडल जी। हाँ, देखो वेंटिलेशन, हवा जो गर्मी का है, कमरे में पानी वो भरते थे, पत्थर पानी का पत्थर पे बैठते थे नीचे।
इससे ऊपर का था है ना?
हाँ, ये winter room, summer and winter अलग अलग।
वो वाला रुकैया बेगम का रूम है।
मेरे बात सुनो सिस्टर, पहले ये वाला जो क्रिश्चियन भाई थी ना, मरियम, जिसका बेटा जो था डैनियल था, आपने जोधापुर सिविल देखा?
किसका? अच्छा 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 अच्छा, हाँ हाँ हाँ।
हाँ, तो एक डैनियल था उसका, ये उसका है। जो लॉक लगा हुआ वो नॉन वेज किचन। Non veg आप समझिए, अपन का अपना खाना जो होता है, जैसे कि बिरयानी, मुर्गा बकरा जो भी, नॉन वेज प्योर वेजिटेरियन किचन था जोधा बाई।
अच्छा, वो नॉन वेज। हाँ हाँ हाँ, जोधाबाई का था।
हिंदू थी, नॉन वेज खाती नहीं थी, इसलिए सफेद किचन।
हाँ
ये बना हुआ झुमका डिजाइन, इयररिंग्स 156 डिजाइन है अलग अलग।
हाँ
वो होल दिख रहा था फॉर वेंटिलेशन, धुआं पास होने के लिए।
हाँ।
हाँ, अब मैं आपको गर्मी का सर्दी का जोधा बाई का कमरा दिखाऊँ।
भाई यहाँ पे मना है फोटो खींचना।
कौन बोला?
यार वहाँ खींचना।
होती हाँ।
हाँ, अकबर के टाइम में वो देने लाई धर्म चलाया था ना, इसलिए
अच्छा अच्छा, ये मस्जिद है।
नहीं मस्जिद नहीं है, मैं डिजाइन बता रहा हूँ आपको।
अच्छा अच्छा,
ऊपर का जो डिजाइन है राजस्थानी हिंदू डिजाइन है, नीचे का आर्च बना हुआ है, जो एंट्रेंस है ना जिग जैग टाइप का है, लाइक के पर्दा सिस्टम।
हाँ,
तो हवा कितनी बढ़िया चल रही है वहाँ पर, अच्छी हवा आती थी।
अच्छा, हाँ। ओ,
समर रूम और ये विंटर रूम, ये पूरा कवर है।
ये वाला विंटर रूम।
हाँ विंटर। देखो यहाँ पर तुलसी का पेड़ होता था, हिंदुओं में तुलसी के पेड़ों को पानी देते हैं ना, जोधा पानी देती।
हाँ, तुलसी का पेड़।
सामने मंदिर में पूजा पाठ करती है, पूरी मूर्ति थी।
अच्छा अच्छा।
नीचे जो सर्वेंट क्वार्टर, इसके अंदर जोधाबाई के नौकर रहते थे, नौकर सब ट्रांस।
हाँ हाँ, वहीं से एंटर किया था।
अच्छा, वहाँ से हम लोग एंटर किए थे।
Agra एंट्री किया था हाँ जी,
यस यस, जो आगरा गेट।
हाँ
आगरा गेट।
हाँ,
आप बेटा दर्शन कर रहे हैं। अब कमाएंगे आपको घूम गया। क्या होता था, हिंदू का मुसलमान का ईसाई का, आम पब्लिक आन के यहाँ पे खड़ा होता था।
अच्छा,
ऊपर से राजा रानी आन के उनको झरोका दर्शन देते।
देखो उधर जा रहे हैं हम लोग। तो जोधाबाई के पैलेस से निकलते हुए अंदर ही अंदर रास्ता है जो कि हमें ले जाएगा जामा मस्जिद, बुलंद दरवाज़ा और Salim chishti की दरगाह तक। हाँ, अच्छा।
इसको बोलते हैं फतेहपुर। दोनों को मिला।
तो हम लोग हैं जामा मस्जिद के अंदर जिसे अकबर ने बनवाया था। और ये जामा मस्जिद और ये Salim chishti की दरगाह और जो हम लोग अकबर जोधा का ये पूरा जो पैलेस, दीवाने आम दीवाने ख़ास जो घूम कर आए हैं, ये तब बना जब अकबर को सलीम पैदा हुआ। और सलीम बहुत दुआओं से पैदा हुआ क्योंकि अकबर अल्लाह से बहुत दुआ मांग रहा था कि मुझे एक औलाद दे दें अल्लाह, लेकिन उसे औलाद हो नहीं रही थी। और वो इसी मोड़ पर Salim chishti से जा मिला था और उनसे कहा कि आप अल्लाह से दुआ करें कि मुझे एक औलाद हो। और उनकी दुआ से अकबर को सलीम पैदा होता है और सलीम का नाम इसी बाबा Salim chishti के नाम पे पड़ा था और जो कि आगे चलकर जहांगीर बादशाह बना था, उसका दूसरा नाम जहांगीर था। बस इसी खुशी में अकबर ने ये सारी चीज़ यहाँ पर बनवाई है। और बुलंद दरवाज़ा है यहाँ पर, ये सब आप लोग इस वीडियो में देखेंगे।
यहाँ पर आप बहुत सारी कब्रें देख रहे होंगे। इनमें से जो कुछ कब्रें हैं वो उस ज़माने की है और कुछ कब्रें जो हैं वो सलीम चिश्ती बाबा के ख़ानदान वालों की है। अब जो है हम लोग जा रहे हैं एक ऐसे दरवाज़े के पास जहाँ पर अनारकली को चुनवा दिया गया था। जी हाँ, बहुत सारे लोग कहते हैं कि अनारकली को मार दिया गया था, लेकिन ऐसा नहीं था। बादशाह अकबर ने अनारकली को पाकिस्तान पहुँचा दिया गया था इस ज़मीनी रास्ता से, जो एक सुरंग है। यहाँ पर मैंने एक बहुत ही मज़े की चीज़ देखी जिसे आप कह सकते हैं नेचुरल कूलर या नेचुरल एसी। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो गाइड भैया हैं उनका शर्ट कितना उड़ रहा है, क्योंकि इस जो वेंटिलेशन से इतनी अच्छी हवा आ रही है, इतनी तेज़ ठंडी हवा जो कि पूरे एरिया को ठंडा कर दिया है। और अब हम लोग जा रहे हैं Salim chishti की dargah देखने के लिए। और अब जो है हम लोग पहुंच चुके हैं बुलंद दरवाज़ा के पास, जो आप देख सकते हैं सामने से कुछ इस तरह का दिखता है। और इसे अकबर ने तब बनवाया था जब अकबर ने गुजरात को जीत लिया था। उसी की खुशी में इस दरवाजे को बनाया गया था, जिसे विक्ट्री डोर भी कहते हैं।
बादशाह अकबर के टाइम का लंगर खाना है। यहाँ बादशाह अकबर गरीब लोगों को लंगर बांटते थे। ये वाला सामने ये जाने का रास्ता था।
इसके अंदर।
और ये बादशाह अकबर के टाइम की जेल थी, ये वाली, ये वाली कोठिया, वो सामने जो कोई भी अपराधी होता था वो सारे इसमें। तो ये पूरा फतेहपुर का। मोबाइल कोइन अंदर में डोरी भी है, मोबाइल हैंगी कोइन घड़ी चैन।
तो ये था पूरा फतेहपुर सीकरी। गाइड ज़रूर करिएगा क्योंकि उनकी बताई हुई कहानी और ये सारा जगह घूमना बहुत ही मज़ेदार हो जाता है, बहुत ही अच्छा। यहाँ से बाहर निकलने के बाद हम लोग बस पर बैठेंगे और बस से हम लोग उसी जगह पर पहुँच जाएंगे जहाँ पर हम लोगों ने अपनी कैब खड़ी की हुई है और साथ में साथ कुछ खा पी लेंगे। और जैसे ही हम लोग इस जगह से बाहर निकलने वाले होते हैं, हम लोगों ने जितनी भी फ़ोटो करवाई थी वो सारा फ़ोटो हमें यहाँ पर मिल जाता है। हर एक फ़ोटो का 70 रुपया लगा था। और फिर हम लोग पहुंच जाएंगे होटल और शाम में हमें जाना है आगरा की चाट गली, नेक्स्ट डे जाना है ताजमहल देखने के लिए, आगरा फोर्ट और भी बहुत सारी जगहें। वो सारा व्लॉग्स आने वाला है, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।